हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। Welcome back to my new channel the biker Sameer and thank you so much भाई, आप लोगों को प्यार एंड सपोर्ट से इस वाले चैनल पे 50 के की फैमिली कंप्लीट हो गई है। एंड थोड़ा सा और सपोर्ट करो, जल्दी से इस चैनल पे भी सिल्वर प्ले बटन लेकर आना है। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले brand new Bajaj Pulsar N one sixty के बारे में। दोस्तों फाइनली ये बाइक हमारे यहाँ आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, ये नया डिजिटल मीटर वाली बाइक है, ये आप देख ही पा रहे हैं। कंपनी ने फाइनली दोस्तों इसमें जो है डिजिटल डिजिटल मीटर दे दिया है। सो, आज के इस वीडियो में दोस्तों इसका कंप्लीट रिव्यू करने वाले हैं। क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में आप इसे खरीद सकते हैं, सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सकें एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। सो चलिए फिर वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में। उससे पहले आपको प्राइस के बारे में उससे पहले आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताऊं। जो मैं वीडियो शूट कर रहा हूं दोस्तों, अरुण बजाज में वीडियो शूट कर रहा हूं। मैंने आपको कॉन्टैक्ट नंबर प्लस एड्रेस दे रखा है। अगर आपको कोई भी बाइक खरीदनी है तो आप अरुण बजाज में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। फाइनेंस में खरीदना है, कैश में खरीदना है, बजाज की कोई भी बाइक खरीदना तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए आ जाते हैं दोस्तों अब इस बाइक के रिव्यू में। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। आपको ये क्या प्राइस देखने को मिल रही है। देखिए आपको बता दूं, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आया है तो कंपनी ने प्राइस तो बढ़ाया है, बट बहुत ज़्यादा प्राइस नहीं बढ़ाया इन्होंने। इन्होंने जो प्राइस बढ़ाया दोस्तों, ओनली टू थाउजेंड रुपीज़ जो है प्राइस इन्होंने बढ़ाया है। मतलब पहले आपको ये एक्स शोरूम प्राइस आती थी one lakh thirty one thousand, अब आपको एक्स शोरूम प्राइस आ रही है one lakh thirty three thousand. सिर्फ और सिर्फ दो हज़ार रुपये कंपनी ने प्राइस बढ़ाया है। तो ये चीज़ मुझे अच्छी लगी कि भाई कंपनी ने ज़्यादा प्राइस नहीं बढ़ाया। अभी भी आपको ये बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी देखने को मिल जाती है। चलिए आ जाते हैं रिव्यू में। तो सबसे पहले स्पीडोमीटर ही आप लोगों को दिखा देता हूँ जो नया अपडेट है। सबसे पहले आप इसकी की देख लीजिए, इस टाइप की की आपको बाइक में मिलेगी। जब आप देख पा रहे हैं बजाज की छोटी सी बैचिंग भी आपको मिल जाती है। बात करें स्पीडोमीटर के बारे में दोस्तों, स्पीडोमीटर में इस बाइक में आपको फुली डिजिटल मीटर देखने को मिलता है फाइनली। यार मतलब बजाज से हम कितने दिनों से एक्सपेक्टेशन लगा के रखे थे कि कंपनी बीटी दे, बीटी दे, बीटी दे, और फाइनली वो टाइम आ चुका है। आपको बता दूं एन वन सिक्सटी बजाज की पूरे मतलब आ, कह सकते हैं हिस्ट्री में पहली बाइक है जो कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ में आई है, एन वन सिक्सटी और एन वन फिफ्टी। चलिए रिव्यू में आते हैं। स्पीडोमीटर देख पा रहे हैं, फुली डिजिटल मीटर आपको मिल रहा है, जिसमें सबसे पहले आपको टेकोमीटर मिल रहा है जिसे आरपीएम मीटर कहते हैं। दोस्तों ये गियर इंडिकेटर है, ये आपका फ्यूल इंडिकेटर है, ठीक है। यहाँ पे आपको ट्रिप वन मिलता है, ट्रिप बी भी मिलेगा और यहाँ पे आपको ओडोमीटर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको देख पा रहे हैं रिफ्यूल देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे एक स्विच है जिससे आप इसके स्पीडोमीटर को कंट्रोल कर सकते हैं, जो कि मैं आपको चेंज करके दिखाता हूँ। ये आप देख पा रहे हैं, एंटर सेटिंग्स के अंदर हम जाएंगे यहाँ से।
ठीक है। उसके बाद पल्सर, उसके बाद average fuel economic indicator, distance to empty indicator भी आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। ये अच्छी बात है। प्लस इसमें आपको जो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है दोस्तों वो भी आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पे ब्लूटूथ की बैचिंग भी बनी हुई थी। जब आप बजाज का कनेक्ट वाला ऐप निकालेंगे, उससे आप आ, अपना जो ब्लूटूथ है उसको कनेक्ट कर करके इसमें आपको कॉलिंग, जैसे आपको कॉलिंग फीचर देखना है, कॉल आ रहा है किसी का आपको देखना है, मैसेज अलर्ट देखना है, तो वो सारी चीज़ें का आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बाकी चार्जिंग पॉइंट तो आपको इसमें पहले से मिलता है, यूएसबी चार्जिंग ऑप्शन कंपनी ने पहले से दे रखा है। स्विचेस में this is pass switch, speedometer controller नया स्विच है, ये टर्न सिंगल है, ये हॉर्न है। यहाँ पे आपको इंजन की स्विच, एक आपको डीआरएल के लिए स्विच प्लस एक सेल्फ का स्विच आपको बाइक में मिल जाता है। चलिए फ्रंट में आते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को जो है इसका फ्रंट लाइट दिखाता हूँ। लाइट में आप देख पा रहे हैं दोस्तों फ्रंट में सबसे पहले आपको बाइक में एलईडी जो डीआरएल लाइट है वो आपको बाइक में मिलती है। एक छोटा सा मुझे लगता है आ, कि इसकी जो डीआरएल लाइट है बहुत प्यारी लगती है नाइट में, ठीक है। डे में कितनी ब्राइट है मैं कह नहीं सकता, बट नाइट में तो बहुत ज़्यादा ये ब्राइट रहती है। जो मेन लाइट है इसमें दोस्तों आपको एलईडी प्रोजेक्टर लाइट देखने को मिलता है। मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। वी कैन सी कंपनी ने यहाँ पे फुली एलईडी प्रोजेक्टर लाइट इसमें दिया हुआ है और इसकी एलईडी प्रोजेक्टर लाइट की इल्यूमिनेशन एंड जो विजिबिलिटी वो बहुत अच्छी है। कल एक दोस्तों इसकी एलईडी प्रोजेक्टर लाइट को एम टी फिफ्टीन से कंपेयर करते हैं, बट एक चीज़ मैंने नोटिस किया है कि एम टी फिफ्टीन की जो प्रोजेक्टर है ना भाई वो काफ़ी छोटी है, बट इसका जो प्रोजेक्टर साइज़ है ना काफ़ी बड़ा है। एक बार रियल लाइफ में देखेंगे ना तो आपको समझ में आएगा, इसकी इल्यूमिनेशन एंड विजिबिलिटी आपको थोड़ी ज़्यादा मिल जाती है। बात करें फ्रंट सस्पेंशन के बारे में, फ्रंट में दोस्तों बाइक में आपको नॉर्मल टेलीस्कोपिक मिलते हैं। यार मुझे उम्मीद थी शायद कंपनी इसमें भी यूएसडी दे दे, ऐसा मैं सोच रहा था। फिलहाल फिलहाल कंपनी ने इसमें यूएसडी नहीं दिया है। हाँ एक चीज़ है 250 में ज़रूर यूएसडी आने वाला है, बाकी इसमें आपको टेलीस्कोपिक मिलेगा। बात करें टायर साइज़ के बारे में तो फ्रंट में आपको 180 देख पा रहे सौ अस्सी के टायर साइज़ फ्रंट में आपको मिलेंगे। बात कर ले दोस्तों इसके ब्रेकिंग के बारे में, आपको बता दूं ब्रेकिंग में दोस्तों स्पेशल फीचर में सबसे पहले इसमें आपको dual channel anti lock braking system देखने को मिलता है। जी हाँ दोस्तों एबीएस है जो कि डुअल चैनल एबीएस आपको बाइक में मिलेगा। और जो प्लेट साइज मिलती है आपको इसमें फ्रंट में वो मिलती है 300 हंड्रेड एम एम, तीन सौ एम एम की जो प्लेट साइज है कंपनी ने फ्रंट में इसमें यूज़ किया है। चलिए बात कर लेते हैं इसके इंजन के बारे में। दोस्तों बता दो एन वन सिक्सटी में one sixty four point eight two C C का oil cool single cylinder four stroke S O C two valve जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में, ये मैक्सिमम पावर में 16 पी एस के आसपास की पावर जनरेट करती है एंड मैक्सिमम टॉर्क में 14.65 के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। एन वन सिक्सटी के हिसाब से काफ़ी अच्छी पावर है और मेरे हिसाब से इसकी जो परफॉर्मेंस है आपको इनफ मिलती है। I don't think कि 160 सीसी में इससे ज़्यादा पावर होना चाहिए, तो पावर भी आपको बाइक में बहुत अच्छी मिलेगी। कूलिंग सिस्टम में ऑयल कूलिंग इंजन मिलता है। आप देख पा रहे हैं कंपनी ने एक फ्रंट में छोटा सा रेडिएटर यूज़ किया है ऑयल कूलिंग के लिए।
प्लस इसमें आपको नॉर्मल फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिलेंगे एंड जो क्लच है वो आपको नॉर्मल जो क्लच है वो आपको नॉर्मल वेट मल्टीप्लेयर्स देखने को मिलते हैं। फिलहाल इसमें आपको जो स्लीपर क्लच है वो आपको नहीं मिलता। सो ये था दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन। बात कर लेते हैं इसके माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं, देखिए माइलेज ना डिपेंड करता है आपके राइडिंग स्किल पे, क्योंकि हर किसी के राइड करने का जो तरीका होता है ना वो काफ़ी अलग होता है। बट फिर भी दोस्तों मिनिमम आपको ये बाइक लगभग फोर्टी टू फोर्टी फाइव के आसपास का माइलेज ऑफर कर देती है। जीरो टू हंड्रेड में इस बाइक को लगभग बारह से तेरह सेकंड लगते हैं एंड इसकी जो टॉप स्पीड है वो आपको लगभग वन ट्वेंटी से वन थर्टी किलोमीटर पर आवर के आसपास की मिल जाती है। अब आते हैं इसके रियर प्रोफाइल में। सबसे पहले मैं आपको इसकी टेल लाइट दिखाता हूँ। You can see tail light आपको यहाँ पे एलईडी देखने को मिलता है विच इज़ वेरी प्रीमियम, काफ़ी अच्छी लगती है। टर्न सिंगल लैम्प आपको बल्ब देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको एन वन सिक्सटी की बैचिंग मिल जाती है। ये फुटेज देख पा रहे हैं, फुटेज क्वालिटी रियर के काफ़ी अच्छे आपको मिलेंगे। फ्रंट फुटेज की जो क्वालिटी है वो भी आपको काफ़ी सुपर मिल जाती है। भाई दोस्तों एन वन सिक्सटी में आपको जो सीट मिलती है वो आपको स्प्लिट सीट मिलती है। जो अपनी एन वन फिफ्टी है उसमें सिंगल सीट आती है और इसमें स्प्लिट सीट आती है। देख पा रहे हैं वन एंड टू दो पार्ट में सीट है। और हाँ, एक थोड़ी स्पोर्टी लगती है डुअल सीट होने की वजह से। एन वन सिक्सटी थोड़ी फैमिली पर्पस टाइप की मुझे लगती है, बट अगर आपको लुक में जाना है तो फिर आप एन वन सिक्सटी के साथ में ही जाना। और हाँ, इसमें जो लेडीज फुटरेज है वो फिलहाल नहीं आता। प्लस आप देख पा रहे हैं ये टैंक का बाइक का डिज़ाइन है, जहाँ पे आपको ए ट्वेंटी की बैचिंग मिलती है। यहाँ पे आपको पल्सर की थ्री डी मोनो की भी बैचिंग मिल जाती है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के डिमिनेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। इस बाइक की जो ओवरऑल लेंथ है दोस्तों वो है लगभग 1989 mm का। ओवरऑल जो वीथ है इसका वो है दोस्तों सेवन फोर थ्री एम एम का। ओवरऑल हाइट है इसका one zero five zero M M का। आ, सीट हाइट है सेवन नाइन्टी फाइव एम एम की। ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ पैंसठ एम एम का। व्हील बेस है तेरह सौ अंठावन एम एम का। कर्व वेट है वन फिफ्टी फोर के जी का। फ्यूल टैंक कैपेसिटी चौदह लीटर के आसपास की देखने को मिलेगी। सो ये तो दोस्तों brand new Bajaj Pulsar N one sixty Bluetooth connectivity का कंप्लीट स्पेसिफिकेशन रिव्यू। बाइक कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।